वेल्टम टू आर चैनल फेंटेसी फॉर्चोन इस वीडियो हम बात करने जा रहे हैं चन्नाई सूपर किंग्स वर्सेस कॉलकता नाइट राइडर्स टाटा IPL मैच जो की खेला जाएगा वानखेडे स्टेडिया मुंबई में क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11 कौन से प्लेयर हैं जो फर्स्ट मैच के लिए अवेलिबल नहीं हैं क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली हैं सब हम इसी वीडियो में डिसकस करने वाले हैं सब पूरी वीडियो देखिएगा बह क्योंकि फेक चैनल काफी सारे हैं हमारे नाम के और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजे जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी सो बात करते हैं यहाँ पर वेन्यू की सो वानखडे स्टेडियम मुंबई में मैच खेला जाने वाला है यह काफी अच्छा बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड माना जाता है काफी अच्छा स्कोर यहाँ पर बन जाता है और बाउंडरीज भी थोड़ी शॉट हैं और फर्स्क मैच हैं फ्रेश विकेट देखने को मिलेगा आप एक अच्छ बहुत बड़ा फेक्टर नहीं रहने वाला है दोनों टीम को बराबर मैच जीते हैं चाहिए बैटिंग फर्स्ट करते हुए हो चाहिए चेजिंग करते हुए हो और एवरेज फर्स्ट नहीं का जो स्कोर यहाँ पर रहा है वो रहा है 169 मतलब 170 रन का तो एवरेज स्कोर है तो इतना तो हमें यार देखने को मिलना चाहिए हाईस स्कोर की बात करें सो आर्सीबी ने यहाँ पर अपना हाईस बनाया हुआ है 235 एक विकेट के नुकसान पर और केके आर जिनका यह मैच है वो यहाँ पर वानकेडे में सबसे लोएस्ट स्कोर जो है वो केके आर का है व अभी कुछ मैच इसके लिए अवेलिबल नहीं होने वाले है और जो बड़ी खबर है वो है मोहिन अली की मोहिन अली का जो है न वीजा डिले हो गया है तो वहाँ पर उसके चलते न वो थोड़ा सा लेट आएंगे तो पहले मैच को न वो मिस करने के फुल चांसे है आईएल पर अभी तक की जो न्यूस है वो यही है तो यहाँ पर रितुराज गायकवर्ड ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे डिवान कॉनवे के साथ रॉबिन उथपपा उसके इसमें वन डाउन होंगे यहाँ पर अंबती राइडू है रविंदर जडेजा, MS धोनी, DJ ब्रावो यहाँ पर राजवर्धन को मुझे लगता है टीम मौका देगी इस बार, यहाँ पर Adam Milne है, K.M. आसिफ और यहाँ पर Chris Jordan और तिक्षना में से एक कोई खेल सकता है, बात करते हैं KKR की तरफ से से यहाँ पर वेंकटेश अईयर, ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे अजिं के साथ ओपन करना चाहेगी और यहाँ पर फिर श्रिया सायर है, नितिश राना है, सैम बिलिंग्स है, आंद्रे रसल, सुनील नरायन, पैट कमिंट, शिवम मावी, चकरवर्ती और उमेश यादव आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे, इंटरस्टिंग फैक्स की बात क चुके हैं, लेकिन केके आर देना सिर्फ एक बार चन्नई के अगेंस्ट मैच जीता है, जब उन्होंने पहली बैटिंग करते हुए, मतलब अगर चेजिंग करते हैं, केके आर तो अच्छी है, लेकिन अगर बैटिंग पहले आ जाती है, केके आर की सो बहुत ही रेर केस में है, कि केके आर जीती है, सो ये चीज़ का ध्यान रखना, केके आर अगर बैटिंग फर्स करती है, तो सी एसके के फेवरेट आने के चांसे बन जाते हैं, मौस्ट रंस की बात करें, जो करन्ट प्लेयर्स जो भी स्कौर्ड में है, सो एमेस धोनी के 500 रन है, रॉबिन उथप हाईय स्कौर की बात करें, सो आंद्रे रसल का 88 नोट आउट है, यहापर इनितिशनाना का 87 और रॉबिन उथप्पा का 80 नोट आउट, लेकिन यह जब यह केके आर से खेलते थे, मौस्ट विकेट की बात करें, सो यहाँ पर सुनीन नरायन ने 21 विकेट निकाले हुए है, रविंद्र चडेजा ने 18 विकेट जब यह आपस में खेलते हैं, डीजे ब्रावो के 12 और अंद्रे रसल के 8, बोलिंग की फिगर्स की बात करें, सो रविंद्र चडेजा ने 4 विकेट निकाल के 12 रन दिये हुए है, फिर दुबारा रविंद्र चडेजा का नाम आता है, य तो स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की काफी अच्छी चोइस बन जाएगी, अगर चन्ने जो है ना वो चेस कर रहे है, तो काफी अच्छी चोइस आपके लिए बन जाती है, डिवान कॉन्वे यह बहुत ही क्लासिक प्लेयर है, और यह खिलाडिन आपके लिए लीग का कैप्टन बनता है, मतलब इने आप अगर एक मैच में भी यह फ्लॉप होते हैं तो आप इनके साथ लगातारी ने ग्रैंड लीग में कैप्टन कर सकते हो, इवन स्मॉल लीग में भी एक अच्छी वाइस कैप्टन की चोइस है, क्योंकि यह जो जोड़ी है, मतलब रितुराज गायकवर्ड और डिवान कॉन्वे की, यह आपको कुछ मैचेज में ऐसा होगा कि यह दोनों ही अगर सपोस करो चन्नाई की पहले बोलिंग आती है, तो कुछ मैचेज ऐसे जाएंगे कि चेस करते हुए यहाँ पर गायकवर्ड और यहाँ पर कॉन्वे की जो है यहाँ पर और काफी important pick बन सकते हैं, differential player क्योंकि देखो यह वाला जो मैच है ना वो है KKR से, KKR के साथ यह already खेल चुके हैं, मतलब काफी मैचेज KKR के लिए खेले हुए हैं, तो ऐसे में ना कहीं बार एक होती है, यह मेरी पुरानी टीम है, इनके against मुझे अच्छा करना एक हमेशा यह रहती है, तो आपके लिए अच्छी differential pick बन सकती है, और इन्होंने last season भी उथपा का अच्छा गया था, तो एक अच्छी differential player बन सकते हैं, अमबती राइडू जो है, आपके लिए अगर आप KKR के favor में टीम बना रहे हैं, अगर आपको लगता है कि गायक वडि hitting की जरूत होएगी, तो मुझे लगता है, रविंदर जड़ेजा को promotion मिल सकता है, तो अमबती राइडू टीम के लिए important है, चाहू तो try कर सकते हो, रविंदर जड़ेजा काफी important player रहेंगे इस team के लिए, क्योंकि betting से बहुत तगड़ी form में है, bowling से भी बहुत तगड़ी form म है, अगर चन्नेई पहले betting करती है, तो मेरे इसाब से captain की बहुत अच्छी choice बन जाएगी, small league के लिए, यहाँ पर सिर्फ एक doubt जो रहेगा, वो यह रहेगा कि bowling कितनी करेंगे इस match में, क्योंकि यहाँ पर सामने की team में न, काफी ज़्यादा lefty bets में है, अगर आप देखो venker टेश एयर है, नितिश राना है, फिर आपके पास सुनील नरायन भी है, तो यह भी चीज़ देखने वाली होगी, लेकिन अगर चन्नेई की पहले betting आती है, तो मुझे लगता है, रविंद जगड़ेजा captain wise captain की best choice बन जाते हैं, MS Dhoni की बात करें, सो vintage माही है, हर कोई देखना चाता है, और practice में अच्छे shots इन्हों ने लगाए हैं, और आपको wicket keeping के तो points देते ही हैं, और अगर पहले चन्नेई की betting आती है, सो आप MS Dhoni को अपनी team में preference दे सकते हैं, DJ Bravo, team के लिए important death bowler बन जाएंगे, अब बैसे भी, जो है main जो इनका bowler है दीपक चहार वो available नहीं है, और सो उस case में मुझे लगता है, DJ Bravo के उपर और responsibility आएगी, death में over डालने की, सो यहाँ पर एक अच्छी pick आपके लिए बन जाएंगे, lower order में run भी करके दे दे देते हैं, एक अच्छी differential player जो यहाँ पर बन सकते हैं, वो है राजबर्धन, यहाँ पर इन्हों इन्हों चन्नाई मौका देगी, और एक अच्छी differential player आपके लिए बन सकता है, और grand league के लिए ज़रू try कर लेना, as a normal player, Adam Milne को मुझे लगता है, इस चन्नाई की टीम में काफी matches मिलने वाले हैं, और recent form जो है, वो काफी अच्छा है, काफी तेज bowling करते हैं, और एक important player बन के यहाँ पर टीम जा सकती है, अगर नहीं जाती, तो Jordan बन जाएंगे, Jordan जो है, फिर death bowling करेंगे, प्लस आपको lower order में runs भी करके दे देंगे, यहाँ पर केम आसिफ को मौका मिल जाएगा, मुझे लगता है, यहाँ पर क्यूंकि चाहर नहीं खेल रहे है, तो चाहर खेलेंगे, तो केम आसि जो है, और death bowling करते हुए नजर आजाएंगे, important players की बात करें, तो यहाँ पर guy quad और Conway काफी important है, फिर रविंज रिचडेजा, यह तीन प्लेयर काफी हद तक, फिर मोही नली जब आएंगे वो, यह तीन से चार प्लेयर नहीं बहुत important रहेंगे, कि चन्नाई का सीजन जाता कै इसा है उसके लिए, फिर MS Dhoni है, DJ Bravo और Adam Milne जो है, इस team के important खिलाडी है, बात कर लेते हैं, कॉलकाता नाइट राइडर्स की बहुत तगडी team ने के आया है, भाई, मदब ऐसा लग रहा है, perfect team है, और अगर team अच्छा खेल गई, तो यह जो है ना, काफी strong team बन सकती है, इस season के लिए, सो कॉलकाता फैन्स के लिए तो यह बहुत खुछ का परी बात है, क्योंकि team सच में बहुत on papers बहुत strong लग रही है, यहाँ पर वेंकर टेश एर open करते हुए नजर आ जाएंगे, बहुत अच्छी फर्म में है, चाहे इंटरनाशनल क्रिकेट में हो, चाहे लास्ट यहाँ पर मुझे लगता है, बहुत अच्छा इनके लिए गया है, उम्मीद करेंगे यह ऐसी ही कुछ performance दें, यहाँ पर small league में captain wise captain आप इने try कर सकते हो, लेकिन कॉलकाता इस team में मुझे लगता है कि bowling कितनी करेंगे, वो देखना होगा, क्योंकि 7th bowler जो है, वो यहाँ पर इयर रहेंगे, अगर यहाँ पर Russell किसी match में fit नहीं होते हैं bowling के लिए, उस case में इयर आपको bowling करते हुए भी नजर आ जाएंगे, so small league के लिए captain wise captain की अच्छी choice बन जाती है, यहाँ पर मुझे लगता है, रहाने को खिलाया जाएगा, रहाने की जगा team चाहे तो finch खिला सकती है, लेकिन मुझे लगता है रहाने को मौका मिलेगा, क्योंकि already अगर आप देखो ना team के पास ज़्यादा stroke लगाने वाले खिलाडी है, so अगर finch को भी ले आते हैं, so सारे के सारे एक तरीके से stroke लगाने वाले खिलाडी हो जाएंगे, और यहाँ पर रहाने एक ऐसा और इस सीजन में important बन सकते हैं, एक अच्छा trump card pick आपके लिए साबित हो सकता है, grand league में आप इन अगर खेलते हैं, so captain भी try कर सकते हो, श्रे सायर बहुत ही अच्छी form में है, recently और captain है, यहाँ पर KKR के, so small league में भी captain wise captain की काफी अच्छी choice बन जाएंगी, reliable player है, number 3 पर batting तो एक important pick रहेगी और small league में अच्छी captain wise captain की choice बन जाती है, नितिश राना की बात करें, यह इस खिलाडी यह काफी अच्छा खिलाडी है, और KKR ने काफी time से इन पर invest भी किया है, so यह आपके लिए important player है, लेकिन small league में थोड़ा सा रिस्की बन सकते हैं, क्योंकि top order काफी strong ह और यहाँ पर और भी picks आपके पास रहती है, लेकिन यह एक अच्छी differential player आपके लिए बन जाएगी, so grand league में ज़रूर try करना, और अगर आप चन्नाई के favor में team बना रहे हैं, अगर आपको लगता है कि चन्नाई असानी से मैं जीच जाएगी, उस team में आप नितिश राना को preference ज़रूर दे सकते हैं, Sam Billings अच्छा खिलाडी है, जो अच्छी betting कर लेता है, आपको wicket keeping के points दे देगा, so एक अच्छी pick आपके लिए बन जाती है, अंधर रसल तो आपकी team में होने ही चाहिए, any day और ये end के ओर स्वी last time कर रहे थे, और यहाँ पर अगर टीम पहले bowling करती है कॉलकाता की पहले bowling आती है, उस case में तो Russell को आप small league में captain wise captain भी कर सकते हो, सुनील नरायन एक और important खिलाडी जो कॉलकाता के लिए है, यहाँ पर रसल और नरायन जो काफी time से जो है कॉलकाता के लिए खेल रहे है, नरायन कभी time पे open भी करते हैं लेकिन अब मुझे लगता है उपन नहीं करेंगे, यहाँ पर इन्हें floater की तरह यूज कर सकते हैं कि जब थोड़े से hitting की ज़रूरत हुई, यहाँ पर नरायन को भेज सकते हैं, recent times में bowling बहुत अच्छी है, लेकिन recent times में bowling इस थोड़ी से dip हुई है, इतने wickets इनको recent times में मिले नहीं है, यह एक थोड़ी choice आपके लिए captain की बन जाती है, शिवम मावी last season काफी अच्छा गया था, और starting में अगर आपको लगता है देखो, लेकिन यह है कि mostly starting के ओवर डालते हैं, और यहाँ पर शिवम मावी जो है, मुझे लगता है कि सामने क्योंकि Devon Conway है और यहाँ पर रितुराज गायकवड भ लिए क्योंकि KKR लगातार इनके चार ओवर हर मैश में कराती हैं, जब से खेल रहे हैं यह अपने ओवर पूरा करते हैं, और mystery बोलर हैं, यह trouble कर सकते हैं, specially जो middle order है, महाँ पर यह wickets निकाल सकते हैं, तो चक्रवरती important बन जाएंगे, specially अगर पहले bowling आती है KKR की, उमेश यहाँ पर मौका मिल सकता है, देखते हैं कैसा करते हैं, मैं grand league में recommend करूँगा, क्योंकि यह थोड़ा उस तरीके खिलाडी हैं, जब चल जाएंगे तो 3-4 wicket भी निकाल सकते हैं, otherwise पिटाई भी इनकी काफी होगी, क्योंकि line length पर देखना हुआ कैसी करते हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि उमेश जादव जो है, वो अच्छा करेंगे, यहाँ पर death bowling की बात करें, so Russell होंगे अगर fit हैं तो, और यहाँ पर commence या फिर उमेश जादव, depending के यहाँ पर 16-20 ओवर इनके बीच में निकाल सकती है team, यहाँ पर बात करते हैं, important खिलाडी की, so दोनों आईयर, वेंकटेश हैयर, श्रेयस हैयर, यहाँ पर सुनील नरायन, पैट कमिन्स, रसल्स और यहाँ पर चकरवर्ती जो है team के लिए काफी important player है, small league captain wise captain काफी अच्छे option रहेंगे, small league में यहाँ पर different player आप देख पाओगे, opponent coach कोई player लेके आएंगे, so रविंदर जडेजा है, श्रे रखते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है, चलिए शलते हैं, dream 11 team की तरफ, wicket keeping section में हमारे पास billings हैं, और MS धोनी है, दोनों ही काफी अच्छे option है, मैं यहाँ पर billings के साथ जा रहा हूँ, अगर यहाँ पर jackson खेलते हैं, so jackson को भी try कर सकते हो, लेकिन उस case में फिर मैं ध billings को preference दी है, यहाँ पर betting section में जो दो खिलाड़ी आपके पास होने ही होने चाहिए, वो है, अईयर और गायकवर्ट दोनों ही काफी अच्छे player हैं, so दोनों के साथ मैं जा रहा हूँ, यहाँ पर नितिश नाना है, जो काफी अच्छे KKR के लिए batsmen रहे हैं, middle order सेम अंबती राइडू का सेम रोल है, लेकिन यहाँ पर मैं जो है, डिवान कॉनवे के साथ जा रहा हूँ, उनको मैंने preference दी है, एरॉन फिंच केलते हैं, so decent pick है, यहाँ पर उथपा एक अच्छे differential player बन सकते हैं, और रहाने open करेंगे, selection काफी कम होगा, so एक grand league के लिए भॉ विनली हाई chances हैं, miss कर जाएंगे यह वाला match, यहाँ पर सुनील नरायन को try कर सकते हो, शिवम दूबे के मुझे लगता है थोड़े कम chances हैं, लेकिन अर खेलते हैं, so अच्छे pick बन सकते हैं, बात कर लेते हैं, यहाँ पर bowling section में, so bowling section में जो दो खिलाड़ी में लेकर जाने व मिलन को लिया है, यहाँ पर Chris Jordan का भी एक option है, अगर खेलते हैं तो, और महेश तिक्षना सामने lefty batsman है, so उने trouble कर सकते हैं, अब हमारे पास एक player की choice बच रही है, so उसमें हम क्या pick ले सकते हैं, so यहाँ पर चक्रवरती और यहाँ पर जो है नरायन का एक option है, अगर हम चाहें तो बैटिंग से यहाँ पर नितिशनाना, राइडू या फिर उतपा रहाने में से भी ले सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैंने यहाँ पर सुनील नरायन के साथ गया हूं, considering all rounder performance, लेकिन यहाँ पर मैं जो है final pick में वरुन चक्रवरती को भी ले सकते हैं, लेकिन अभी के मैंने नरायन को रखा है, यह बन रही है मेरी small league की team, बात करते हैं, captain wise captain की बात कर लेते हैं, यहाँ पर जो है captain wise captain, मैंने जो first match में captain रखा है, वो रखा है, रविंदर चड़ेजा को, wise captain मैंने बनाया है, श्रेस अईयर को, यहाँ पर रितुराज गायकवर्ड, यहाँ पर व grand league teams की तरफ, उससे पहले fan to play app की भी आपको team दिखा देता हूँ, so same team जो है, वो मेरी fan to play app पे रहेगी, यहाँ पर leaderboard आ रहा है, जिसमें winner को जो है, Australia, world cup final, world cup t20 दिखाया जाएगा, so आप खेल सकते हैं, link description में है, fortune refer code है, उसके थूर डाउनलोड कर सकते हैं, अब चलिए च especially work करेगी, अगर CSK पहले bowling करती है, तो उस चीज़ का ध्यान रखना है, bowling करती है, so यहाँ पर मैंने bowlers ले लिए हैं, CSK के, अगर तिक्षना नहीं खेलते हैं, Chris Jordan कहलेंगे, so Jordan को हम ले लेंगे, ठीक है, और captain मैंने opening pair बनाया, और यह opening pair से मुझे काफी जादा उम्मीदे है मुझे लगता है, CSK के लिए काफी अच्छा है, दोनों player कर सकते हैं, और काफी अच्छी partnership कर सकते हैं, so मैंने captain Gaiakward को, और Devon Convey को मैंने vice captain किया है, इस team में, बात करते हैं team 2 की, so यहाँ पर Iyer combination के साथ मैं गया हूँ, Wankatish Iyer को मैंने captain किया है, और यहाँ पर मैंने Shreyas Iyer क vice captain रहने को भी team में रखा है, और इस team में MS Tony हमने लिए है, so यह रहीगी मेरी grand league की team number 2, so आप same team लगा सकते हैं, multiple teams भी आप बना सकते हैं grand league में, लेकिन grand league खेलना जरूर, so और small league की team जो है यह रहेगी, so उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई है, so like करो, share करो, comment करके बताओ, आपके हिसाफ से कौन सी team ये वाला match win करने वाली है, देखो यार, on papers जो है, मेरे हिसाफ से KKR काफी strong नजर आ रही है, plus यहाँ पर दीपक चाहर और मोहीन अली जैसे जो main player है, चन्नाई के लिए, वो नहीं खेलने वाले हैं, लेकिन अगर यहाँ पर KK की पहले betting आती है, तो मैं CSK को favorite मान के चलूँगा, लेकिन मतलब की जो भी team chase करती है, मुझे लगता है chase to win ये वाला match होने वाला है, आप comment करके ज़रूर बताएगा, आपके इसाफ से कौन सी team ये वाला match जीतने वाली है, और best performance इस match में कौन देने वाला है, comment करके ज़रूर बताना और साथ के साथ हमारे साथ telegram channel पर जुड़ना ना भूलना, link description में है, और comment section में भी pin कर दूँगा, उसी के थूरू जुड़िएगा, और YouTube channel को subscribe करके bell icon दबा दीचिए, जैसे वीडियो आएगी आपको notification मिल जाएगी